हेलो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं angle one में अपना demat account खोलना, angle one में trading Investing करना, तो आगे इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि आप कैसे trading और Investing कर सकते हैं angle one में, angle one में demat account खोल के, क्योंकि angle one बहुत ही बढ़िया ट्रस्टेबल प्लेटफॉर्म है। angle one बहुत सारा फीचर देता है जिसके थ्रू आप trading, Investing और म्यूचुअल फंड वगैरह में आराम से इन्वेस्ट कर सकते हैं और ये काफ़ी ट्रस्टेबल प्लेटफॉर्म है। तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा step by step कि आप angle one में कैसे demat account खोलें और एक लाइव करके भी दिखाऊंगा। तो और प्रोसेस बहुत ही ईजी है, आराम से हो जाएगा। तो चलिए फिर चलते हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे।
सो दोस्तों, हम आ गए अपने angle one के एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा साइन अप का। उस साइन अप के ऑप्शन को आपको चूज करना है, क्योंकि आप पहली बार जब आप अकाउंट बना रहे होते हैं angle one में तो आपको साइन अप करना होता है। और आप रेफर कोड यूज़ करना चाहते हैं मेरा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप रेफर कोड यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली आपको मोबाइल नंबर डाल देना है, वही मोबाइल नंबर डालना है जो आपके बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड है। उसके बाद अगर आप रेफर कोड यूज़ करना चाहते हैं तो रेफर कोड यूज़ कर सकते हैं। नंबर वगैरह मिलाने के बाद सिंपली आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, तो उसको आपको नेक्स्ट का ऑप्शन पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद हमारे पास कुछ परमिशन मांगेगा जिसको हमको ग्रांट परमिशन कर देना है। सारे परमिशन को हम लोग इनेबल कर देंगे और उसके बाद हम लोग के रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी फिल कर देना। ओटीपी फिल करने के बाद नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे वैसे ही यहाँ पे डिटेल्स पूछेगा। डिटेल्स में आपको फ़ोन नंबर ऑलरेडी शो करेगा और आपको आपका जो बैंक अकाउंट पे नाम है वो आपको नाम डाल देना है। तो यहाँ पे मैं, मैं अपने दोस्त का demat account खोल रहा हूँ, तो मैं सिंपली उसका नाम डाल दूँगा। नाम डालने के बाद आपको चेक कर लेना है कि नाम नंबर सब सही है, तो आप सिंपल आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे जैसे हम लोग क्लिक करेंगे तो आपको आपका जीमेल पूछेगा, तो आपको अपना जीमेल चूज कर लेना है। अगर नहीं है तो जो भी जीमेल डालना है वो डाल के आगे प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद सिंपली आपका पैन कार्ड का ऑप्शन खुल जाएगा और वहाँ पे आपको पैन डिटेल्स भरना पड़ेगा। आपका पैन नंबर, जो भी पैन अकाउंट नंबर है वहाँ पे यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे आप तो डिजी लॉकर का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। वहाँ से आपको आपका आधार कार्ड, जो भी लिंक मोबाइल नंबर है उससे आपको प्रोसीड करना है और यहाँ पे आपको सिंपली आपका आधार कार्ड डाल देना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद सिंपल आपको ओटीपी का ऑप्शन आएगा। वहाँ पे आधार कार्ड पे जो भी नंबर रजिस्टर्ड उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को फिल करना है। फिल करने के बाद कंटिन्यू करना है। बहुत ईजी प्रोसेस है angle one में अकाउंट खोलना। और angle one बाकी मेरे को ऐप से ज़्यादा बढ़िया लगता है क्योंकि इसका इंटरफेस वगैरह ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो यहाँ पे हम लोग ओटीपी डालने के बाद कंटिन्यू करेंगे तो आपको डिजी लॉकर के लिए एक सिक्योरिटी पिन डालना होगा जो कि आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। तो वो सेट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। नेक्स्ट पर जैसे हम लोग आएंगे तो यहाँ पे हमारे सामने डॉक्यूमेंट शो करेगा जो कि नाम वाम सब देख लेना है कि पैन वैन सब सही है। उसके बाद आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पे जैसे आप अलाउ करेंगे।
तो अलाउ करते ही आपका डॉक्यूमेंट सबमिट हो जाएगा। सबमिट हो जाएगा तो वहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए चला जाता है। तो यहाँ पे सब चेक कर लेना, आधार कार्ड वगैरह, डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपने डिटेल्स फिल करा है, नाम, birth, date of birth, gender, PAN number, सारा सारा सही है कि नहीं सही है। और यहाँ पे जब सब चेक कर लेंगे हम लोग तो ये हम लोग अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अलाउ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको भी शो कर रहा है get your document from DigiLocker. तो डिजी लॉकर के थ्रू हमारा डॉक्यूमेंट वो वेरीफाई कर रहा है। और यहाँ पे जैसे ही वेरीफाई हो जाता है तो यहाँ तो हमको अपना बैंक डिटेल्स वगैरह भरना पड़ेगा। तो जैसे यहाँ पे वेरीफाई होता है, हाँ, जब जैसे वेरीफाई हो गया और उसके बाद हमको सिंपली अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स वगैरह भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे ही फिल करने के लिए अब हमको ऑप्शन आ रहा है कि हमारा यूपीआई जो भी है बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड, उससे एक रुपये यहाँ पे डेबिट होंगे। तो मैं सीधे फ़ोनपे को सिलेक्ट करता हूँ और मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा है तो उससे मैं सिलेक्ट करता हूँ और फिर मैं आ जाता हूँ अपने फ़ोनपे के स्क्रीन पे और यहाँ से मैं पे वन रुपये कर देता हूँ। जैसे ही पे वन रुपये होगा मेरे अकाउंट से वन रुपये कट जाएगा और हमारा जो यूपीआई है वो वेरीफाई हो जाएगा। जो भी अकाउंट डिटेल्स वगैरह है बैंक ऑफ बड़ौदा से मेरा नाम वाम सारे वेरीफाई हो जाएंगे। यहाँ पे शो भी करने लगा कंफर्म योर बैंक डिटेल, तो हमको सिंपली कंफर्म कर देना है। मेरा account number, I F C I code सब कुछ हो गया। उसके बाद आपको क्लिक का सेल्फी करना है, आपको लाइव सेल्फी क्लिक करके आपको डालना है। ओपन कैमरा पे आप सिंपली टैप करेंगे और टैप करते ही आपको अपना सेल्फी अपलोड करना होगा। और तो जल्दी से हम लोग अपना सेल्फी वाला प्रोसेस कंप्लीट करते हैं और उसके बाद मेक श्योर कि आपका बैकग्राउंड वगैरह लाइट वाइट सब बढ़िया हो तो फ़ोटो थोड़ा बढ़िया आएगा, जो कि आपके angle one के डॉक्यूमेंट में आपको अटैच रहेगा। और फिर हम लोग जैसे ही अलाउ अलाउ कर देते हैं और तो हमारा सेल्फी का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। फिर सबमिट योर सिग्नेचर का ऑप्शन आता है। यहाँ पे हमको सिग्नेचर सबमिट करना है तो हम लोग अपना सिग्नेचर डिजिटली यहाँ पे इस बॉक्स के अंदर लिखना होगा। तो ऐसा सिग्नेचर करिएगा कि सारा सिग्नेचर बॉक्स के अंदर हो। तो आप अपना नाम वाम सिंपली लिख के आपको प्रोसीड कर देना है। जैसे हम लोग आगे प्रोसीड करेंगे तो हम लोग को एक पेज खुलेगा जिसमें हम लोग को शो करेगा एफ एन ओ एक्टिव करना है कि नहीं। तो फिलहाल हमको एफ एन ओ वगैरह एक्टिव नहीं करना है, तो मैं इसको do it later कर दूंगा और फिर मैं इसको बाद में एक्टिव कर लूँगा, क्योंकि अभी मेरे को इक्विटी और म्यूचुअल फंड में काम है। तो इक्विटी और म्यूचुअल फंड में मैं स्टॉक्स का बाई सेल कर सकता हूँ। मेरे को एफ एन ओ नहीं करना है इस अकाउंट से, तो मैं एफ एन ओ एक्टिव नहीं करूँगा। अगर आप चाहते हैं एक्टिव करना तो मैं वो प्रोसेस बहुत ही आसान है, वो बाद में भी कर सकते हैं आप। उसके बाद जैसे हम लोग प्रोसीड करेंगे आगे तो फिर हमको एनुअल इनकम डिटेल्स डालना होगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको वन टू फाइव लाख यहाँ पे चूज कर लेना है और फिर यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। और जितना आपका एनुअल इनकम हो उसके अनुसार आप डाल सकते हैं यहाँ पे।
उसके बाद आपको सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट टाइप करना होगा। अगर आप स्टूडेंट है या फिर जॉब करते हैं, प्राइवेट जॉब करते हैं, बिजनेसमैन है तो उसके अनुसार, या फिर कुछ नहीं है तो ऑदर्स डाल दीजिए। स्टूडेंट है तो ऑदर्स डाल दीजिएगा। तो मैं स्टूडेंट हूँ तो यहाँ पे ऑदर्स चूज कर लेता हूँ। और फिर यहाँ पे अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए angle one के थ्रू व्हाट्सएप पे, तो यहाँ पे व्हाट्सएप को वहाँ पे टिक ऑन कर दीजिएगा, फिर आगे प्रोसीड करेगा। यहाँ पे प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे आपको अनमैरिड मैरिड यहाँ पे चूज करना है, तो मैं यहाँ पे मेल, उसके बाद अनमैरिड चूज कर लेता हूँ। फिर यहाँ पे प्रोसीड करता हूँ। बहुत ही सारे प्रोसेस काफ़ी ईजी हैं, कोई सा भी वो नहीं है। फिर एडिशनल डिटेल में अगर आपको पूछेगा तो आपको एडिशनल डिटेल्स वगैरह फिल कर देना है। उसके बाद हमको प्रोसीड टू ई साइन आ जाएगा। ई साइन में बेसिकली हमको डिजिटली साइन करना होता है। तो जैसे हम प्रोसीड टू ई साइन करेंगे तो एक नया पेज खुल के आएगा। तो यहाँ पे मतलब ये हमको उससे वेरीफाई करवाता है कि ये सारे जो डॉक्यूमेंट जो डिटेल्स हमने डाले वो सही है कि नहीं। तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो रीचेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, और अगर आप पढ़ वढ़ लें तो फिर उसके बाद आप प्रोसीड टू ई साइन कर दें। तो सारा डॉक्यूमेंट देखने के बाद प्रोसीड टू ई साइन पे क्लिक करना है। ई साइन पे क्लिक करने के बाद हमको अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद I have read and understood पर क्लिक करके हमको प्रोसीड करना है। फिर हमको हमारे रजिस्टर्ड नंबर पे, जिस आधार नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओ टी पी आएगा, तो हमको ओ टी पी फिल कर देना है। ओ टी पी फिल करने के बाद हमको वेरीफाई ओ टी पी का ऑप्शन जो वहाँ पे चूज शो कर रहा है उसको हमको चूज करना है और फिर हमको अपना ओ टी पी वेरीफाई करना है। ये बहुत ही जल्दी हो जाएगा। फिर हम वेरीफाई ओ टी पी पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरा यहाँ पे ई साइन के थ्रू मेरा ओ टी पी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लगभग सारे प्रोसेस कंप्लीट हो जाएंगे। फिर जैसे ही आपका कंप्लीट होता है वेरिफिकेशन, तो यहाँ पे जो है हमारे सारे के सारे वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गए और हमको दो से तीन दिन वर्किंग डे में हमको मेल आ जाएगा कि हाँ मेरा जो demat account है वो बन चुका है angle one में और हमको क्लाइंट आईडी वगैरह मिल जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप ऐप को रेटिंग देना चाहें तो आप रेट कर सकते हैं, आप टेन आउट ऑफ कितना रेट करना चाहें। अगर आपको एक्सप्लोर करना है तो सिंपली हमको एक्सप्लोर पर टैप करना और यहाँ पे angle one का इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारा एप्लीकेशन जो है वो अभी एक्टिवेशन इन प्रोग्रेस में है। तो अभी हमारा एक्टिवेशन दो तीन दिन में एक्टिव हो जाएगा, हमको क्लाइंट आईडी वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे हम लोग वॉच लिस्ट में आके हम लोग वॉच लिस्ट में देख सकते थे, कोई सा भी कंपनी का स्टॉक्स वगैरह देखना तो वॉच लिस्ट में आकर देख सकते हैं। और ये angle one का यूज़र इंटरफेस है जो कि काफ़ी मेरे को सही लगता है। वहाँ पे ऊपर अगर आपको ऑप्शंस करना है तो ऑप्शंस का भी ऑप्शन आता है ऊपर, वहाँ पे हम लोग सिंपली स्विच कर सकते हैं। तो काफ़ी इजी प्रोसेस है angle one में ट्रेड करना, इन्वेस्ट करना। मेरे को काफ़ी बढ़िया ऐप लगता है और काफ़ी फास्ट भी। यहाँ पे पोर्टफोलियो का नीचे आपको ऑप्शन देता है, अगर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करेगा वो सब शो करेगा। तो ये काफ़ी बढ़िया है। मैंने म्यूचुअल फंड पे भी वीडियो बना रखा है, अगर आपको angle one में म्यूचुअल फंड करना है, कैसे इन्वेस्ट करें, तो वो सारे रिगार्डिंग उसके रिगार्डिंग भी ऐप है, मैंने बता रखा है कि कौन कौन सा म्यूचुअल फंड बेस्ट है, किसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, और मैंने लाइव इन्वेस्ट करके भी दिखाया है। तो अगर कोई सा भी अगर, अगर आपको डाउट होता है angle one में demat account को ओपन करने के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।
तो अभी मेरा दो तीन दिन में अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। मेरा एप्लीकेशन भी अभी प्रोग्रेस में है, तो ये सब एक्टिवेट हो जाएगा। काफ़ी इजी प्रोसेस है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.